नमस्कार। आज की हमारी कहानी नीलकंठ मोर के बारे में है। जब एक बार महादेवी वर्मा जी कहीं जा रही थी तो उन्हें रास्ते में पिंजरे में बंद बहुत सारे पक्षी दिखाई देते हैं और एक मोर था जिसका नाम है नीलकंठ। और यह कहानी महादेवी वर्मा की लिखित कहानी है, जिसे आज मैं अपनी भाषा में आपको बता रही हूँ। महादेवी वर्मा अपनी कार में जब बैठ कर के कहीं जा रही थी, तभी उन्हें पिंजरे में बंद बहुत सारे पक्षी दिखाई देते हैं। उनकी नज़र मोर और मोरनी पर पड़ती है, जो कि दोनों पिंजरे में बंद थे। वह मोर मोरनी के बच्चे थे और वो उस दुकान के पास गई, कुछ पैसे दे करके दोनों को खरीद करके अपने घर ले आती हैं। लेखिका ने मोर और मोरनी को एक कमरे में रख दिया। वो उस पिंजरे में झूमते थे, मानो पिंजरे को ही उड़ा करके ले जाएँगे। लेखिका ने उन दोनों मोर मोरनी को पिंजरे से आज़ाद कर दिया। मोर मोरनी दोनों उस कमरे में कुछ दिन तक तो डर डर कर जिए, लेकिन कुछ दिनों के बाद उनका डर खत्म हो गया। वो उस पूरे कमरे में चारों ओर घूमते खेलते। जब लेखिका उनको देखती तो उसे बड़ी खुशी हुई और उस, उसने कहा कि यह मोर मोरनी दुकानदार ने तुम्हें दिए हैं, यह तो तीतुर हैं। लेखिका ने देखा कि मोर की गर्दन नीले रंग की है, इसलिए उसने मोर का नाम रख दिया नीलकंठ। नीलकंठ यानी नीले कंठ वाला, जिसका गर्दन नीली हो, कंठ होता है गला। और मोरनी जो कि हमेशा उसकी छाया की तरह आगे पीछे फिरती थी, उसका नाम लेखिका ने राधा रख दिया। और वह दिन भर उछल कूद करते, उनकी वजह से सारा घर गंदा हो जाता था। उन्होंने अब दोनों मोर मोरनी को पक्षी घर में रखना ही उचित समझा, ताकि ये घर को गंदा ना करें। घर पर ही उनका एक पक्षी घर था, जिसे हम अपनी भाषा में पिंजरा भी कह सकते हैं, जिसमें कबूतर, तोते जैसे पक्षी थे और उनके खाने पीने घूमने की सारी सुविधाएँ थी। लेखिका ने दोनों को उसमें घर में रख दिया। उस घर में मोर मोरनी जब आए तो उनके रंग को देखकर सभी पक्षियों को बहुत खुशी होती है। अब वो दोनों और पक्षियों के साथ घर में घूमते रहते और इस प्रकार से धीरे धीरे बड़े होने लगे। मोर अपने आप को पक्षी घर का सरदार समझने लगा था। अगर किसी भी पक्षी या जानवर का कोई भी नुकसान होता या कुछ भी परेशानी आती तो वह हर काम में सैनिक की तरह खड़ा हो जाता।
कबूतर तोते जैसे पक्षी नीलकंठ के पंखों से हाथ लगा लगा कर देखते मानो कोई छिपा छिपाई का खेल खेल रहे हैं। जैसे लुका छिपी का खेल खेलते हैं, उसी प्रकार से वो भी उसे देखते थे। दोनों पक्षी जो थे, मोर मोरनी, सभी पक्षियों के साथ बहुत खुशी से हिल मिल कर रहते थे, मिलजुल कर रहते थे। एक दिन कबूतर के एक छोटे से बच्चे को सांप ने पकड़ लिया और वह सांप जो था उस पिंजरे में चुपके से आ गया था। तभी नीलकंठ को लगा, उसे लगा तो वह एक सेनापति की तरह वहाँ आया और सांप को मार डाला। इससे सभी पक्षी बहुत खुश हो जाते हैं। इधर एक दिन लेखिका जब अपनी कार से कहीं गई हुई थी, तभी उन्हें अपना एक परिचित मिला। उसके पास एक मोरनी थी जिसके पंख और पंजों में चोट लगी हुई थी। उन्होंने लेखिका से उसे खरीदने का आग्रह किया तो उन्हें मोरनी पर दया आ गई और उन्होंने खरीद लिया, उसका नाम भी रख दिया और वह मोरनी की सेवा करती। उसने उसको उसी पक्षियों के पिंजरे में डाल दिया। अब नई जो मोरनी थी हमेशा राधा के साथ झगड़ा करती थी और झगड़े में उसके पंख भी तोड़ डालती, कभी तो उसके पंख या पंजे नोच डालती। वह नीलकंठ के सामने घूमना पसंद करती थी। इस वजह से राधा और नई मोरनी में झगड़ा हो जाता, यहाँ तक कि उसने राधा के अंडे तक भी तोड़ डाले थे। इसी वजह से नीलकंठ और राधा बहुत ही चिंतित हो गए थे। एक दिन नीलकंठ ऐसे ही दूसरे पेड़ों के नीचे घूमता हुआ चला गया। राधा उसकी प्रतीक्षा कर रही थी, उसका वेट कर रही थी, लेकिन उसे पता था कि नीलकंठ तो वापस आ ही जाएगा। लेकिन किसी वजह से नीलकंठ की दुखद मृत्यु हो गई, यानी नीलकंठ दुनिया से चला जाता है, मर जाता है, ख़त्म हो जाता है। इधर जब नई मोरनी को पता चलता है कि नीलकंठ नहीं आया है तो वह खोज के लिए निकल जाती है, लेकिन रास्ते में उसे लेखिका की कुतिया मिलती है। उस कुतिया पर उसने आक्रमण किया क्योंकि वह पहले से ही इस तरह के स्वभाव की थी। तब उस कुतिया ने अपने दोनों पंजों से उस मोर को मार डाला। लेकिन राधा अपने नीलकंठ की याद में समय बिता रही थी, लेकिन उसको ये नहीं पता था कि अब वह कभी भी नहीं आएगा। यह कहानी महादेवी वर्मा जी के द्वारा लिखी गई है। अगर आपको इस कहानी का कोई प्रश्न है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करिए। अगर आपको कहानी अच्छी लगती है तो शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you for watching.